Hello student, myself Rahul Mishra, team botany CLC Sikar. आज हम यहाँ डिस्कस करते हैं दंगल06 में BOTANY subject का क्वेश्चन, अ, पेपर। आपको पता है दंगल CLC द्वारा आयोजित NEET एग्जाम के लिए एक बहुत अच्छी श्रृंखला है और इस नी-, अ, दंगल में आपको एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आपको मिलेंगे और मैं आशा करता हूँ कि आप इस दंगल श्रृंखला का अधिक से अधिक लाभ लेकर अपने NEET के एग्जाम को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। तो चलिए इस श्रृंखला में हम देखते हैं दंगल06 का BOTANY subject का क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर 151 से 200 तक आपको BOTANY subject के क्वेश्चन मिलेंगे। चलिए 151, रसायन संश्लेषी स्वपोषी जीवाणु एक महान भूमिका निभाते हैं, यानी कि chemosynthetic autotrophic bacteria play a great role in. First देखिए ऑक्सीजेनिक फूड प्रोडक्शन, ये रॉन्ग है, यानी कि ये फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड प्रोडक्शन करते हैं, रॉन्ग है। ATP production with the help of light energy, ये लाइट एनर्जी का यूज करके एटीपी प्रोडक्शन नहीं करते हैं। थर्ड, रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट, ये करेक्ट है। एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है कि ये जो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं ये क्या करते हैं, डिफरेंट जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं लाइक जैसे अमोनिया है, नाइट्राइट है, इनका ऑक्सीडेशन करते हैं और एटीपी का प्रोडक्शन करते हैं तथा साथ ही साथ न्यूट्रिएंट्स के रिसाइकलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो इस तरह आंसर क्या आ जाएगा, आंसर थर्ड। चलिए नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं सजीवों के लक्षणों के संदर्भ में गलत विकल्प का चयन कीजिए, यानी कि choose incorrect option about features of living organism. First देखिए, growth is seen only up to a certain age in animals, ये स्टेटमेंट राइट दे रखा है। सेकंड देखिए, sum total of all the chemical reaction occurring in our body is metabolism, ये भी राइट है। थर्ड देखिए, all non living object are capable in reproduction, ये रॉन्ग है क्योंकि आपको पता है नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट में कभी भी रिप्रोडक्शन नहीं होता। तो आंसर क्या जाएगा, थर्ड, सभी निर्जीव प्रजनन करने में सक्षम है, ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। तो आंसर आ गया थर्ड। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 153, दिए गए कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को यहां पर हमें क्या करना है, मैच करना है। तो देखिए विरोइड्स, विरोइड किससे रिलेटेड है, विरोइड्स एक तो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिसीज, दूसरा क्या आ जाएगा, ये जो विरोइड्स है लो मॉलिक्यूलर वेट आरएनए है, इसके अलावा लार्जर देन बैक्टीरिया, रॉन्ग है ये। लेक ऑफ प्रोटीन ये ए से रिलेटेड है। जीनोम आरएनए और डीएनए ये किससे रिलेटेड है? वायरस से। प्रेजेंस ऑफ कैप्सोमियर ये भी वायरस से रिलेटेड है। तो ध्यान रखना विरोइड्स यानी कि पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिसीज ये किसी से भी रिलेटेड नहीं है। थर्ड, प्रोटीन आवरण का अभाव ये ए से रिलेटेड है। जीनोम आरएनए अथवा डीएनए ये विषाणु में होता है। कैप्सोमियर की उपस्थिति ये भी किसमें होती है? विषाणु के अंदर। तो इस हिसाब से अगर हम देखें ए के साथ कौन-कौन मैच कर रहे हैं, फर्स्ट सेकंड फोर्थ, तो आंसर क्या आ गया? सेकंड। तो आंसर आ गया सेकंड। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 154। तो देखिए बहुकोशिकीय शाखित राइजॉइड तथा पत्ती युक्त युग्मकोद्भिद किसका लक्षण है? Multicellular branch rhizoids and leafy gametophyte are the characteristic of, किसका कैरेक्टर है? तो देखिए first option all bryophytes wrong हो गया, क्योंकि ये कैरेक्टर है मॉस का। ठीक है, ध्यान रखना किसका कैरेक्टर है, मॉस का। जिम्नोस्पर्म रॉन्ग है, टेरिडोफाइट रॉन्ग है, आंसर आएगा सम ब्रायोफाइट्स लाइक मॉस। तो आंसर आ गया थर्ड। नेक्स्ट 155, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला देखिए, किसी पृष्ठाधारी पर्ण की अभ्यक्ष सतह पर सामान्यतः अधिक रंध्र होते हैं, रॉन्ग। यानी कि एडेक्सियल एपिडर्मिस जो डोर्सी वेंट्रल लीफ की है उस पर यूजुअली मोर स्टोमेटा होते हैं, रॉन्ग, क्योंकि डोर्सी वेंट्रल लीफ की अपर सरफेस को हम बोलते हैं एडेक्सियल एपिडर्मिस या अभ्यक्ष बाह्य त्वचा, और इस अभ्यक्ष बाह्य त्वचा पर या तो स्टोमेटा एब्सेंट होते हैं या बहुत कम होते हैं, जबकि यहां बोला गया है ज्यादा। दूसरा देखिए, द्विबीजपत्री मूल में वल्कुट की सबसे अंदर वाली परत को अंतश्चर्म बोलते हैं, बिल्कुल राइट है। The inner most layer of the cortex in a dicot root is endodermis, right है, क्योंकि आपको पता है कॉर्टेक्स में तीन लेयर होती हैं, एक होती है हाइपोडर्मिस, दूसरी जनरल कॉर्टेक्स और सबसे आंतरिक परत होती है एंडोडर्मिस। तीसरा देखिए, द्विबीजपत्री मूल में पोषवा और दारू संयोजी ऊतक द्वारा पृथक रहते हैं, बिल्कुल राइट है। यानी कि डाइकोट रूट में जो जाइलम और फ्लोएम है उनके बीच में क्या प्रेजेंट होता है, कंजक्टिव टिश्यू, ये राइट स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या आ जाएगा, ए असत्य है जबकि बी और सी सत्य है, यानी कि थर्ड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 156, वात रंध्र किसके द्वारा उत्पन्न किए गए दाब के कारण बाह्य त्वचा में टूट फूट के कारण होते हैं? यानी कि lenticels are form due to rupture in epidermis because of pressure exerted by, यानी कि प्रेशर किसके द्वारा उत्पन्न होता है। तो देखिए आपको क्लियर पता है कि ये जो फेलोजन होता है वो फेलोजन बाहर की तरफ जनरली कॉर्क सेल्स का फॉर्मेशन करता है, लेकिन कुछ प्लेसेस पर कॉर्क का फॉर्मेशन ना करके पेरेन्काइमेटस सेल्स का फॉर्मेशन करता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स। और यही कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स आगे चलकर एपिडर्मिस पर प्रेशर जनरेट करती हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट 157, कुकुम्बर में प्रतान होते हैं रूप, रूपांतरित, in cucumber tendrils are modified. देखिए ये जो कुकुम्बर है उसमें जो प्रतान है उसका निर्माण किससे होता है, कक्षस्थ कलिका से होता है, यानी कि पत्तियों के कक्ष में उपस्थित एक्सिलरी बड से प्रतान का निर्माण होता है। तो किसका रूपांतरण है, कक्षस्थ कलिका का रूपांतरण है, इसीलिए आंसर क्या आ गया, सेकंड। नेक्स्ट 158, इस कार्ड के द्वारा पक्षमाप तथा कशाभिका के विभिन्न भागों को प्रदर्शित किया गया है। यहां आपको एक डायग्राम दिया गया है जिसमें A B C D mark कर रखे हैं, आपको बताना है कि ये ए बी सी डी क्या हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ ए को अगर हम गौर से देखें, ये प्लाज्मा झिल्ली से थोड़ा सा अंदर की तरफ प्रेजेंट है, लेकिन ये प्लाज्मा झिल्ली को शो नहीं कर रहा, जबकि आप देखिए फर्स्ट ऑप्शन में प्लाज्मा झिल्ली बता रखा है, गलत हो गया। सेकंड ऑप्शन में प्लाज्मा झिल्ली बता रखा है, गलत है। थर्ड में भी प्लाज्मा झिल्ली है, गलत है। तो आंसर क्या आ गया, फोर्थ। ठीक है, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। तो ध्यान रखना ना तो इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन को शो कर रखा है ए के थ्रू, तो आंसर आ गया इसमें फोर। नेक्स्ट 159, कोशिका का शक्तिगृह, the power house of the cell, यानी कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसी को हम power house of the cell बोलते हैं। तो देखिए एकल झिल्ली द्वारा घिरा होता है, गलत है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में सिंगल मेम्ब्रेन नहीं होती, बल्कि कैसी होती है, डबल मेम्ब्रेन। क्रिस्टी रखता है जो इसकी बाह्य झिल्ली का बलन है, गलत है। ये जो क्रिस्टी होती है वो एक्सटर्नल मेम्ब्रेन या आउटर मेम्ब्रेन का एक्सटेंशन नहीं है। ये कोशिका की ऊर्जा मुद्रा निर्माण स्थल है, बिल्कुल सही है, यानी कि ये जो एनर्जी करेंसी जिसको हम क्या बोलते हैं एटीपी, उसके फॉर्मेशन की साइट होती है। नेक्स्ट देखिए यूकैरियोटिक तथा प्रोकैरियोटिक कोशिका में पाए जाते हैं, रॉन्ग है। तो ये यूकैरियोटिक में तो होते हैं लेकिन प्रोकैरियोट में नहीं होते। तो आंसर क्या आ जाएगा, इसमें पूछा है राइट, तो आंसर आ गया अपना थर्ड।
नेक्स्ट 160, प्रोकैरियोट्स में राइबोसोम, यानी कि प्रोकैरियोटिक राइबोसोम के बारे में हमें यहाँ करेक्ट ऑप्शन देखना है। तो देखिए कोशिका की प्लाज्मा झिल्ली से जुड़ा होता है, बिल्कुल। Are associated with plasma membrane of bacterial cell या प्रोकैरियोटिक सेल, राइट है। ये माप में 15 नैनोमीटर से 20 नैनोमीटर होते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो 15 nanometre into 20 nanometre size. Third देखिए, ये दो उपइकाइयां 50 और 30 से बने होते हैं, बिल्कुल सही है। इसमें टू सब यूनिट्स होती हैं, 50 एस एंड 30 एस। तो आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट 161, पादप कोशिका भित्ति का मुख्य घटक है। तो अगर हम प्लांट सेल, प्लांट की जो सेल वॉल है उसका अगर मेन कंपोनेंट की बात करें तो मेनली किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। तो आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट। नेक्स्ट 162, मानव में सबसे बड़ा जीन कौन सा है? तो अगर ह्यूमन में हम लार्जेस्ट जीन की बात करें तो आप देखेंगे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में क्लियर लिख रखा है एनसीईआरटी में कौन सा जीन आता है? Dystrophin. Answer second. Next, निम्न में से कौन सा विकल्प आरएनए के संबंध में गलत है? ठीक है, तो आरएनए के रिस्पेक्ट में इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें यहाँ चूज करना है। फर्स्ट क्या है देखिए, RNA contain auto cleavage activity, right है, इसमें स्वखंडन की प्रक्रिया पाई जाती है। आरएनए अणु राइबोज शर्करा रखते हैं जिसमें मुक्त टू प्राइम ओएच समूह पाया जाता है, बिल्कुल सही है। आरएनए में राइबोज शुगर होती है जिसमें टू प्राइम ओएच कैसा रहता है? फ्री रहता है। आरएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है, गलत है। आरएनए में डीऑक्सीराइबोज शुगर नहीं होती क्योंकि उसमें कौन सी है? राइबोज शुगर। तो रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा दे रखा है? थर्ड। नेक्स्ट 164, इनमें से हमें करेक्ट मैच को चूज करना है और सही ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो देखिए नाइट्रोसोमोनास नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलता है, गलत है। यहां पर ध्यान रखना नाइट्रोसोमोनास अमोनिया को नाइट्राइट में बदलता है। दूसरा देखिए थायोबेसिलस बीनाइट्रीकरण, ये बिल्कुल राइट है क्योंकि थायोबेसिलस डीनाइट्रिफिकेशन में पार्टिसिपेट करता है। Nostoc free living nitrogen fixer है, ये भी करेक्ट दे रखा है। Azotobacter anaerobic nitrogen fixer wrong है क्योंकि ये एरोबिक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है एजोटोबैक्टर। तो ध्यान रखना ये अवायवीय लिख दिया इसीलिए ये रॉन्ग है, बाकी ये दोनों कैसे हैं? राइट। तो ऑप्शन के आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड और थर्ड, यानी कि थर्ड आंसर।
नेक्स्ट 165, सूखी लकड़ियां यदि चट्टानों की दरारों में डालकर इन्हें भिगोया जाता है तो ये एक अति दाब उत्पन्न करती हैं जो चट्टानों को तोड़ देता है। यह दाब उत्पन्न होने का प्रक्रम क्या है, यानी कि वो प्रोसेस बतानी है जिसके थ्रू ड्राई वुड को जब हम किसमें, अ, स्मॉल क्रैक में डालकर उसको पानी से यानी कि वाटर से सोक करते हैं तो एक प्रेशर जनरेट होता है। वो प्रेशर क्या है, तो ध्यान रखना यहाँ पर जो प्रोसेस पार्टिसिपेट करती है वो कौन सी है, इम्बाइबिशन यानी कि अंतःचूषण। और यहाँ पर जो प्रेशर जनरेट होता है उस प्रेशर को हम बोलते हैं इम्बाइबिशनल प्रेशर। तो आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। 166, श्वसन के कौन से पद में विकार्बोक्सिलीकरण होता है, यानी कि रेस्पिरेशन में डी कार्बोक्सिलेशन स्टेप किस में होता है। तो देखिए ग्लाइकोलाइसिस रॉन्ग है, ईटीएस में होता नहीं है, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड, क्रेब्स साइकिल। तो ध्यान रखना क्या आएगा answer, Krebs cycle. Krebs cycle में कंटिन्यूअस अगर हम देखें जब एसिटाइल कोएंजाइम में एंटर करता है तो उससे कंटिन्यूअस दो स्टेप पर क्या रिलीज होते हैं, दो CO2 molecule release होते हैं। नेक्स्ट, प्राकृतिक पादप हार्मोन जो मक्के की अस्थि और नारियल पानी से प्राप्त किया जाता है। तो देखिए नेचुरल प्लांट हार्मोन जो कॉर्न, कर्नेल और कोकोनट मिल्क से मिलता है। तो क्या आ गया आंसर, एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है, जिएटिन, आंसर सेकंड। नेक्स्ट, चरघातांकी वृद्धि को गणितीय रूप में व्यक्त किया जा सकता है, यानी कि एक्सपोनेंशियल जो ग्रोथ है उसको मैथमेटिकली अगर हम रिप्रेजेंट करें तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ये भी आप देखोगे एनसीईआरटी में दे रखा है। तो क्या आ गया answer, W one equal to W zero E की पावर आर टी। निम्नलिखित जीवों में कोशिका विभाजन की प्रक्रिया ही इनमें प्रजनन को प्रदर्शित करती है, यानी कि cell division itself a mode of reproduction. Simple सी बात है, जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होंगे उन्हीं में ये होगा जिनमें सेल डिवीजन और रिप्रोडक्शन एक साथ होते हैं। तो देखिए कौन कौन से हैं, अमीबा, जीवाणु, ये सही आंसर है। पेनिसिलियम गलत है, मल्टीसेलुलर, कारा मल्टीसेलुलर, एस्परजिलस और अमीबा, एस्परजिलस नाइगर नहीं, गलत है। आंसर क्या आ जाएगा, 1। ठीक है, तो ध्यान रखना आंसर क्या आ गया, 1। 170, निम्न में से कौन एक आवृत बीजियों के मादा युग्मकोद्भिद का भाग नहीं है, यानी कि ये जो एंजियोस्पर्म प्लांट है उसमें फीमेल गैमेटोफाइट का पार्ट नहीं है इन चार में से एक। तो देखिए फीमेल गैमेटोफाइट का मीन्स हो गया एम्ब्रियो सैक, तो एम्ब्रियो सैक यानी कि ये जो भ्रूण कोश है उसका भाग नहीं है। प्रतिव्यासांत ये तो भाग होता है, ध्रुवीय केंद्रक ये भी भाग है, सहायक कोशिकाएं ये भी भाग है, प्रोथैलियल सेल भाग नहीं है। तो आंसर क्या गया? फोर। ध्यान रखना प्रोथैलियल सेल फीमेल में नहीं है। अगर हम जिम्नोस्पर्म में बात करें तो जिम्नोस्पर्म में जब पॉलन ग्रेन बनते हैं तो उसमें कुछ सेल्स होती हैं, इनको हम प्रोथैलियल सेल्स भी कहते हैं, ये वहां फॉर्म होती हैं। तो आंसर आ गया फोर। त्रिक संयोजन यानी कि त्रिसंलयन के पश्चात केंद्रीय कोशिका कहलाती है। Central cell after triple fusion becomes the. तो देखिए सेंट्रल सेल में जब पोलर न्यूक्लियाई के साथ एक मेल गैमीट फ्यूज कर जाता है, इसी को हम बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। और ट्रिपल फ्यूजन के बाद में जो सेंट्रल सेल है वो कन्वर्ट हो जाती है प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल में। किसमें कन्वर्ट हो जाती है? प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका। आंसर आ गया थर्ड। नेक्स्ट 172, उच्च स्तरीय विटामिन व खनिजों हेतु फसलों का प्रजनन कहलाता है। तो ध्यान रखना breeding crops for high level of vitamin and minerals is known as, ये ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है। जब हम इस टाइप के यानी कि विटामिन और मिनरल्स को लेकर जब ब्रीडिंग कराते हैं तो इसको हम बोलते हैं बायोफोर्टिफिकेशन या जैव पुष्टिकरण। आंसर फोर। नेक्स्ट, पेनिसिलिन की एक प्रभावी प्रतिजैविक के रूप में पुष्टि की थी, यानी कि potential of penicillin as an effective antibiotic was established by दो साइंटिस्ट थे, Howard Florey and Ernest Chain, इन्होंने मिलकर ये काम किया था। तो आंसर आ गया फोर्थ। क्लियर एनसीईआरटी बेस है, एनसीईआरटी में दे रखा है। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 174। निम्न में से कौन सा एंजाइम अपमार्जक के निर्माण में सहायक होता है? यानी कि ऐसा कौन सा एंजाइम है जो डिटर्जेंट के फॉर्मेशन में हम यूज करते हैं? तो देखिए आंसर क्या आ जाएगा, लाइपेज। ये भी ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में क्लियरली दे रखा है। नेक्स्ट 175, स्पाइरुलाइना एक सिंगल सेल प्रोटीन है जिसे भोजन के रूप में उपयोग कर सकते हैं। इसमें प्रोटीन, खनिज तथा विटामिन पाए जाते हैं। इसे आसानी से उगाया जा सकता है। तो देखिए spirulina is a single cell protein can serve as food rich in protein, mineral and vitamin which is grown easily on.
तो देखिए इसे आसानी से हम कहाँ उगा सकते हैं, ये भी एनसीईआरटी बेस है, क्लियर बता रखा है कि आलू उत्पाद निर्माण संयंत्रों से जो वेस्ट वाटर निकलता है, यानी कि पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट से जो वेस्ट वाटर निकलता है वहां पर इसको हम ग्रो करा सकते हैं। दूसरा, एनिमल मैन्योर पर इसको ग्रोथ करा सकते हैं, यानी कि जंतुओं से प्राप्त खाद पर। और नेक्स्ट, सीवेज वाटर पर भी हम इसको क्या कर सकते हैं, ग्रो करा सकते हैं, यानी कि वाहित मल। तो आंसर क्या आ जाएगा, 4। इन सभी पर हम ग्रो करा सकते हैं। आंसर आ गया 4। नेक्स्ट 176, प्लाज्मिड जो प्रथम पुनर्योगज डीएनए निर्माण में प्रयुक्त किया गया था कौन से जीवाणु से विलगित किया गया था? यानी कि जो फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया गया था उस टाइम पर जो प्लाज्मिड को आइसोलेट किया गया था वो किस ऑर्गेनिज्म से किया गया था या किस जीवाणु से? तो ध्यान रखना साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम। तो आंसर क्या आ जाएगा, Salmonella typhimurium, answer second. Next 177, निम्न में से कौन सा पैलिंड्रोमिक अनुक्रम इको आर वन द्वारा पहचाना जाता है? तो ध्यान रखना ये जो इको आर वन की रिकॉग्निशन जो सीक्वेंस है वो हमें यहाँ बताना है। तो क्लियर एनसीईआरटी में दे रखा है जी ए ए टी टी सी। तो देखिए यहाँ पर जी ए ए टी टी सी, तो ये पैलिंड्रोमिक जी ए ए टी टी सी, तो आंसर क्या आ जाएगा 1, जो किसी में नहीं दे रखा तो आंसर क्या आ जाएगा 1। 178, निम्न में से कौन सी विधि जीवाणु कोशिका को रूपांतरण के लिए सक्षम बनाने के लिए प्रयुक्त की जाती है? ठीक है, तो ध्यान रखना बैक्टीरियल सेल को कॉम्पिटेंट बनाने के लिए ट्रांसफॉर्मेशन के टाइम पर कौन-कौन सी स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं। तो ध्यान रखना यहाँ पर ये द्विसंयोजी धन आयन यानी कि जो कैल्शियम है, जो डाइवैलेंट कैटायन है, उसका हम यूज करते हैं। साथ ही साथ आगे चलकर इसको हम हीट शॉक भी देते हैं। तो देखिए इसमें सांद्रता से उपचारित करने पर बिल्कुल सही है, treating with specific concentration of divalent cation like calcium dipositive. एकल संयोजी धनायन गलत है क्योंकि एकल संयोजी धनायन का हम कभी भी यूज नहीं करते, डाइवैलेंट का करते हैं। थर्ड, ताप प्रघात यानी कि हीट शॉक, तो आंसर क्या आ जाएगा फोर्थ, यानी कि first and third, sorry answer आएगा इसका 4। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 179, बासमती चावल की कितनी पहचानी गई जातियां भारत में उगाई जाती हैं? ठीक है, तो how many documented varieties of basmati rice are grown in India. ये भी क्लियर एनसीईआरटी बेस है, एनसीईआरटी में बता रखा है कि 27 डॉक्यूमेंटेड बासमती जो वेराइटीज हैं वो यहाँ पर ग्रो कराई जाती हैं। तो ध्यान रखना यहाँ पर कितना आ जाएगा आंसर इसका 27, यानी कि आंसर थर्ड। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 180। एक कृमि यानी कि निमेटोड जो कि तंबाकू की जड़ों को संक्रमित कर उत्पादकता में भारी गिरावट करता है। तो निमेटोड का नाम बताना है जो टोबैको प्लांट्स में इन्फेक्ट करके प्रोडक्शन को ग्रेटली क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। तो क्लियर एनसीईआरटी में दे रखा है, क्या नाम है, मेलोइडे गाइने इनकॉग्निशिया। तो देखिए आंसर क्या आ गया, आंसर 1। चलिए, समुद्र में एक प्रारूपिक चारण खाद्य श्रृंखला हेतु जैव भार और ऊर्जा के स्तूप होने चाहिए। ठीक है, तो ध्यान रखना pyramid of biomass and energy in ocean for a typical grazing food chain would be, कैसा होना चाहिए। तो ध्यान रखना सबसे पहली बात तो ऊर्जा का पिरामिड कैसा भी हो हमेशा कैसा बनेगा, वो सीधा ही बनता है, अपराइट। तो ऊर्जा का तो कैसा बनेगा, अपराइट बनेगा। अब बात करते हैं बायोमास। बायोमास कहाँ, वो भी ओशिन की बात कर रखी है, एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो इस टाइम पर ये कैसा बनता है, ये उल्टा बनता है। ठीक है, तो ध्यान रखना कैसा आ जाएगा इसका, inverted and upright respectively, answer आएगा सेकंड। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 182, सस्य फसल यानी कि स्टैंडिंग क्रॉप क्या है। तो ध्यान रखना स्टैंडिंग क्रॉप का मीन्स होता है इकाई क्षेत्र में एक निर्धारित समय पर जीवित जैव भार जो होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, सस्य फसल। Living biomass in a unit area at a particular time, ये क्लियर एनसीईआरटी में डेफिनेशन दे रखी है। यहां तीनों ऑप्शन रॉन्ग है, तो आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 183। ये आपको एक डायग्राम दे रखा है, इस डायग्राम से रिलेटेड पूछा गया है एक्स द्वारा किस प्रकार का जीवोम प्रदर्शित किया जा रहा है। तो आप देख रहे हो ये एक्स शो कर रखा है, ये वाला पार्ट कौन सा है, एक्स का। तो ये हमें बताना है कि ये कौन सा जीवोम है या बायोम है। तो ध्यान रखना ये ट्रॉपिकल बायोम को शो कर रखा है यहां पर, जबकि ये कौन सा है, टेम्परेट। तो ये कौन सा आ जाएगा, टेम्परेट बायोम यानी कि शीतोष्ण वन, टेम्परेट फॉरेस्ट। आंसर आएगा सेकंड। Clear NCERT base. 184, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो हमें यहां पर ट्रू स्टेटमेंट या करेक्ट स्टेटमेंट की बात करनी है। तो देखिए समुद्रों में लवण की सांद्रता 30 से 35 भाग प्रति हजार होती है, बिल्कुल राइट है। The salt concentration is इतने पार्ट पर थाउजेंड ओशिन, ठीक है।
जल जीवों के वितरण को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है, गलत है। ध्यान रखना, water is most important factor influence the distribution of organism, गलत दे रखा है। क्लियर एनसीईआरटी ने बता रखा है कि टेम्परेचर होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर। जीवाणु, कवक तथा निम्नतर पादप अनुकूल परिस्थितियों में जीवन यापन करने हेतु विभिन्न प्रकार के मोटी भित्ति युक्त बीजाणु का निर्माण करते हैं। रॉन्ग हो गया, क्योंकि ये मोटी भित्ति युक्त बीजाणुओं का निर्माण करते हैं अनफेवरेबल कंडीशन में, जबकि यहाँ क्या बोल रखा है, फेवरेबल कंडीशन में थिक वॉल्ड स्पोर बनाएंगे, ये रॉन्ग हो गया। फोर्थ देखिए, अनुकूलन सामान्यतः एक समुदाय की कार्यकीय गुण है, गलत है, क्योंकि ये जो फिजियोलॉजिकल अडप्टेशन होता है ये पॉपुले सॉरी कम्युनिटी का कैरेक्टर ना होकर किसका होता है, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टर है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। आंसर क्या आ गया, वन, जो करेक्ट स्टेटमेंट दे रखा है। नेक्स्ट 185, निम्नांकित ए से एफ बिंदुओं का अध्ययन कीजिए तथा पवित्र उपवन की सही संख्या को पहचानिए। यानी कि यहां पर आपको सेक्रेड ग्रुप्स पहचानने हैं, कौन-कौन से हैं। तो देखिए इंडो बर्मा रॉन्ग है, खासी एंड जयंतिया हिल्स ये राइट है, western Ghat of Karnataka right है, हिमालयन रीजन ऑफ राजस्थान ये रॉन्ग है, अरावली हिल्स राइट है, सरगुजा चंदा एंड बस्तर ये राइट है। तो यहां पर कितने हो गए, फोर। तो ध्यान रखना इसमें कौन-कौन से आ जाएंगे, खासी व जयंतिया हिल, कर्नाटका के पश्चिमी घाट, अरावली पर्वत श्रृंखला, सरगुजा चंद्रा तथा बस्तर जो मध्य प्रदेश में है। तो ये कहां आ जाएंगे, चार आंसर आ जाएगा, फोर। नेक्स्ट 186, अब ये पार्ट बी हम डिस्कस करेंगे यहां पर। तो देखिए यहां पर ए और बी को मैच कराना है। तो देखिए राइजोपस, अगर हम राइजोपस की बात करें तो इसकी मैचिंग किससे होगी, ब्रेड मोल्ड। तो ध्यान रखना ये आ गया ब्रेड मोल्ड राइजोपस। अगेरिकस मशरूम होता है जिसका हम यूज किसमें करते हैं, खाने में करते हैं। तो ये क्या हो गया, अगेरिकस खाने योग्य मशरूम। पक्सीनिया ग्रेमिनिस, ये पक्सीनिया ग्रेमिनिस क्या है, ये किट रोग यानी कि रस्ट डिसीज कॉज करता है। और फोर्थ सैक्रोमाइसिस सेरेबिसी, ये बेकर्स ईस्ट है। तो इस हिसाब से आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट का एम, सेकंड का के, थर्ड का एल और एन, फर्स्ट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट 187, वृक्ष के तने की मोटाई में वृद्धि करने के लिए उत्तरदायी जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है वो कौन सा है? ठीक है, तो ध्यान रखना कौन सा मेरिस्टेम है जो ट्री ट्रंक के गिर्थ को इंक्रीज करता है, तो कौन सा है वो? लेटरल मेरिस्टेम होता है। कौन सा होता है? लेटरल मेरिस्टेम, जो सेकेंडरी ग्रोथ में पार्टिसिपेट करके ट्री ट्रंक के गिर्थ को इंक्रीज करता है। आंसर आ गया थर्ड। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 188, निम्न में से कौन सा युग्म रेशेदार फसल और एक औषधीय पादप को दर्शाता है? ठीक है, तो देखिए इसमें आंसर आ जाएगा आपका क्रोटोलेरिया और बिथानिया। ये जो क्रोटोलेरिया है इसे हम सनई भी बोलते हैं, जिससे फाइबर मिलता है। तो आंसर क्या आ जाएगा? प्योर एनसीईआरटी बेस है, सेकंड आंसर आएगा इसका। 189, आभासी पट निम्न पुष्प के अंडाशय में उपस्थित होता है। तो ध्यान रखना यहाँ जो आभासी पट की बात कर रखी है इसको हम क्या बोलते हैं? रेपलम। ठीक है, तो ये फॉल्स सेप्टम मींस यहाँ किसकी बात कर रखी है? रेपलम। और ये रेपलम किसमें प्रेजेंट होता है? सरसों यानी कि मस्टर्ड प्लांट में। आंसर आ गया सेकंड। नेक्स्ट 190, सिस्टर क्रोमेटिड का पृथक्करण कौन सी अवस्था में होता है? यानी कि सिस्टर क्रोमेटिड किस स्टेज में सेग्रीगेट होते हैं? तो ध्यान रखना एनाफेज के अंदर सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाता है, गुणसूत्र बिंदु का विघटन होता है। इस केस में दोनों सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। तो आंसर क्या आ गया? सेकंड। प्रोफेज में कभी भी सेपरेशन नहीं होता, एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन होता है, तो इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड। नेक्स्ट 191, नीचे दिया गया वक्र एंजाइम क्रिया को तापमान के साथ दर्शाया गया है। यहां आपको X एक इंडिकेशन दे रखा है, आपको बताना है कि ये X क्या है। तो ध्यान रखना जैसे जैसे तापमान बढ़ाते हैं एंजाइम की क्रियाशीलता बढ़ती है, लेकिन एक स्पेसिफिक तापमान पर क्रिया जो होगी एंजाइम की वो सबसे अधिकतम होती है। उस तापमान को हम क्या बोलते हैं? इष्टतम तापमान यानी कि ऑप्टिमम टेम्परेचर। तो जिस टेम्परेचर पर एंजाइम एक्टिविटी मैक्सिमम है उस टेम्परेचर को हम क्या कहेंगे? ऑप्टिमम टेम्परेचर। ये भी एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है। आंसर 1। नेक्स्ट, लैक ओपेरॉन के दिए गए चित्र में ए को पहचानिए, यानी कि यहाँ पर आपको ए दे रखा है, इस ए को आइडेंटिफाई करना है कि ये ए क्या है। तो ध्यान रखना ये जो लैक ओपेरॉन में आई जीन या रेगुलेटरी जीन से जो प्रोटीन बनती है उस प्रोटीन के साथ जब लैक्टोज जुड़ जाता है तो वो कैसी हो जाती है? निष्क्रिय या इनएक्टिव रिप्रेसर में कन्वर्ट हो जाती है। तो यहाँ आंसर क्या आ गया? First lactose.
नेक्स्ट 193, ग्लिसरॉल सामान्यतः वसा है, उसे अन्य नाम से भी जाना जाता है, यानी कि ग्लिसरॉल का कोई अदर नेम भी है, उसको क्या बोलते हैं? तो क्लियर एनसीईआरटी में दे रखा है 11th class में कि इसे हम क्या कहेंगे, ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन के नाम से जानते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक एमाइड पादपों द्वारा नाइट्रोजन स्वांगीकरण में सम्मिलित होता है? Which one of the following is amide involve in nitrogen assimilation? ये भी एनसीईआरटी में मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर में आपको क्लियर दे रखा है। इसमें आंसर क्या आ जाएगा, एस्पेरेजिन। तो आंसर आ गया थर्ड। नेक्स्ट, इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण तंत्र के दौरान अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही कौन सा होता है? Last electron acceptor during ETS. तो ये भी आपको क्लियर बता रखा है, लास्ट में इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कौन करता है, ऑक्सीजन। तो आंसर आ गया फर्स्ट। नेक्स्ट, 5 अणु ग्लूकोज निर्माण हेतु कितने केल्विन साइकिल की रिक्वायरमेंट होगी? तो ध्यान रखना कितने ग्लूकोज के मॉलिक्यूल बनाने हैं, 5। आपको पता है एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को बनाने में जो केल्विन साइकिल या सी थ्री साइकिल चलती है वो कितने टाइम्स चलती है, 6 टाइम्स यहां पर केल्विन साइकिल चलती है। कितने, 6 टाइम। अब यहाँ 5 मॉलिक्यूल ग्लूकोज के बनाने हैं तो इस केस में यहां पर कितने टाइम्स लग चलेगी, 6 इंटू फाइव इक्वल टू थर्टी। तो कितना आ जाएगा आंसर, थर्ड। आरएनए अंतर्क्षेपण आरएनएआई तकनीक पादप को निमेटोड से सुरक्षित करने के लिए विकसित की गई। इस तकनीक में निमेटोड का पोषी पादप द्वारा उत्पादित एसआईआरएनए द्वारा वर्धित किया जाता है। यानी कि RNA interference technique has been developed to protect the plants from the nematode. In this technique of nematode is silenced by siRNA. तो आपको इसमें ये जो फिल इन the blanks है उसको फिलअप करना है। सिंपल सी बात है, यहाँ आपसे पूछा गया है कि ये जो एस आई आर एन ए जो होस्ट प्लांट में बनता है वो किसको साइलेंस कर देता है। तो क्लियर सी बात है, यहाँ पर जो प्लांट है उसमें एक small RNA, small interfering RNA जिसे एस आई आर एन ए भी बोलते हैं, ये एस आई आर एन ए आगे जाकर निमेटोड के स्पेसिफिक जीन के एम आर एन ए को साइलेंस कर देता है। तो यहाँ आंसर क्या आ गया, एम आर एन ए, जिससे प्रोटीन का फॉर्मेशन नहीं हो पाता। आंसर है थर्ड।
Next, P B R three two two की रोप जीन किसे कूटलेखित करती है? यानी कि जो रोप जीन है P B R three two two की वो किसको कोड करती है? क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है कि ये उस प्रोटीन को कोड करती है जो प्लाज्मिड के प्रतिकृति यानी कि प्लाज्मिड के रेप्लिकेशन से रिलेटेड होते हैं। तो आंसर क्या जाएगा इसका? थर्ड। नेक्स्ट, एगेरोज जेल चालनी प्रभाव प्रदर्शित करता है जिसे डीएनए खंड के आकार के आधार पर अलग-अलग होते हैं। एगरोज जेल को प्राप्त किया जाता है। सिंपल सा इसमें आपसे पूछा है एगरोज जेल को कहां से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो ध्यान रखना क्लियर एनसीईआरटी ने बोल रखा है सी बीड, अब आप कह सकते हो इसे रेड एल्गी, जैसे एग्जाम्पल जेलिडियम एंड ग्रेसिलेरिया, तो आंसर आ गया फोर। तो ध्यान रखना ये एगरोज समुद्री खरपतवार, लाल शैवाल, जेलिडियम और ग्लेसिलेरिया इनसे मिलते हैं। और लास्ट क्वेश्चन, निम्नांकित चित्र द्वारा चित्र के नीचे दिए गए कथनों का अध्ययन कीजिए। Study the following diagram and statement given below the diagram. देखिए यह विद्युत अवक्षेपित्र को प्रदर्शित कर रखा है, बिल्कुल सही है। ये आपको पिक्चर दे रखी है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर की। नेक्स्ट, ऐसी युक्ति में इलेक्ट्रोड तार अधिक उच्च वोल्टेज पर रखे जाते हैं, बिल्कुल राइट है। इसमें बीच में जो इलेक्ट्रोड वायर होते हैं वो हाई वोल्टेज पर मेंटेन रखे जाते हैं। यह ताप विद्युत संयंत्रों के निर्वाह में SO2 को हटाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, गलत है। एनसीईआरटी ने क्लियर बता रखा है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का यूज करके हम पार्टिकुलेट मैटर को हटाते हैं, ना कि SO2 को। इसमें प्लेट के मध्य वायु वेग सदैव उच्च रखा जाता है, गलत है। Velocity of air between the plates always kept very high, ये भी एनसीईआरटी ने बता रखा है कि इसमें हाई जो वेलोसिटी है वो हम नहीं रखेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना वायु वेग की या एयर की जो वेलोसिटी है वो कम ही रखेंगे। तो यहाँ क्या पूछा है, कथनों के सही समुच्चय को चुनिए जो चित्र को संतुष्ट करते हैं। सही कौन कौन से हैं, ए और बी। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। तो ये यहाँ BOTANY सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन थे 151 से लेकर 200 तक वो हमने यहाँ डिस्कस किए। आपने देखा कि एनसीईआरटी बेस्ड पेपर था, तो मैं आशा करता हूँ आप सभी ने बहुत अच्छा किया होगा और आने वाले NEET एग्जाम के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप बहुत अच्छा करें। Thank you.